हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. जैसे कि हम Number System देख रहे हैं, हमने अब तक चार प्रकार के नंबर देख लिए हैं, ठीक है। नेचुरल नंबर देख लिए हैं, होल नंबर्स देख लिए हैं, ऑड नंबर्स देख लिए हैं, इवन नंबर्स देख लिए हैं। आज की इस वीडियो में हम एक नंबर देखेंगे जो हमारा फिफ्थ नंबर का नंबर होगा, उसका नाम है हमारा प्राइम नंबर्स, ठीक है। तो आज हम प्राइम नंबर्स देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, उसकी डेफिनेशन देखेंगे, कुछ एग्जांपल्स देखेंगे और फिर उसके बाद मैं आपको नोट बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिए फिफ्थ नंबर का है, आज का हमारा नंबर है प्राइम नंबर, ठीक है। आज का हमारा नंबर है प्राइम नंबर। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन पढ़ेंगे कि डेफिनेशन क्या कह रही है। तो देखिए सबसे पहले मैं धीरे पढ़ूंगा, उसके बाद फिर और एक बार हम क्या करेंगे, डेफिनेशन को एक साथ पढ़ेंगे, ठीक है। The natural numbers which have no other factor, ठीक है। नेचुरल नंबर कहाँ से शुरुआत होते हैं, आपको याद रखना है, वन से शुरुआत होते हैं, ठीक है। तो नेचुरल नंबर की बात हो रही है, तो natural number which have no other factor other than one, ठीक है। तो जो ये क्या कह रहा है, ये डेफिनेशन यहाँ तक कि जो नेचुरल नंबर्स होते हैं उन नंबर्स में, जैसे कोई नंबर्स होते हैं उसमें से अगर उसका कोई भी एक फैक्टर नहीं होता है, ठीक है, कोई भी फैक्टर नहीं होता है, तो उस नंबर को हम क्या कहते हैं, नेचुरल नंबर कहते हैं, ठीक है। उस नंबर को हम क्या कहते हैं, प्राइम नंबर कहते हैं। तो जो नेचुरल नंबर जिसमें कोई भी फैक्टर नहीं होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, प्राइम नंबर कहते हैं। तो एक बार हम देखेंगे is known as a prime number, तो उन नंबर्स को हम क्या कहते हैं, उन नंबर्स को हम प्राइम नंबर कहते हैं। एक बार और देख लेते हैं स्पीड में, the natural number which have no other factor other than one, ठीक है, is known as a prime factor, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है कि जो नंबर्स होंगे उसका अगर कोई भी फैक्टर नहीं हो सिर्फ वन के अलावा, ठीक है। जैसे देखिए हिंदी में लिखा उसमें तो मैं बताऊंगा ही। देखिए आप मान लीजिए सिर्फ वन उसका एक फैक्टर है, ठीक है, वन के टेबल में सभी नंबर आते हैं, ठीक है, पर ऐसे जो नंबर है जो कोई टेबल में नहीं आते उसे हम क्या कहते हैं, प्राइम नंबर कहते हैं। एक बार हम हिंदी में जो लिखा है वो देख देंगे। जो नंबर सिर्फ अपने ही टेबल में आते हैं, ठीक है, जो नंबर सिर्फ अपने ही टेबल में आते हैं उन नंबर्स को हम क्या कहते हैं, प्राइम नंबर कहते हैं, सिर्फ एक को छोड़कर, ठीक है। जैसे देखिए ये जो सेकंड लाइन है ये क्या बोल रही है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे देखिए थ्री को अगर हम मान लेते हैं, ठीक है, थ्री को अगर हम मान लेते हैं तो थ्री किसके किसके टेबल में आता है, ठीक है, थ्री किसके टेबल में आता है, वन के टेबल में आता है और अपने टेबल में आता है, ठीक है। तो इसे छोड़ देना है, ठीक है, दो से ज़्यादा टेबल में आना चाहिए, या आप कह सकते हैं वन को अगर हम निगलेक्ट कर देंगे तो थ्री के अलावा किसी और टेबल में थ्री आता नहीं है, ठीक है। तो ये क्या होगा, ऐसे जो नंबर हो गए इसे हम क्या कहते हैं, प्राइम नंबर कहते हैं। ऐसे नंबर को क्या कहते हैं, हम प्राइम नंबर कहते हैं। जैसे एक एग्जांपल लेता हूँ और एक बार देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल्स है टू, यहाँ पर एक मिसिंग एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर थ्री भी आएगा, टू थ्री फाइव सेवन, जैसे हम यहाँ पर फाइव लेते हैं, ठीक है। तो फाइव कौन कौन से टेबल में आता है सभी को पता है, फाइव वन के टेबल में आता है, फाइव के टेबल में आता है। हमें वन को कंसिडर नहीं किया करना है तो हम क्या करेंगे, वन को यहाँ से निगलेक्ट कर देंगे, तो सिर्फ एक ही टेबल में आता है। जैसी जो संख्या सिर्फ अपने ही टेबल में आती है उसे क्या कहता है, उसे हम प्राइम नंबर कहते हैं, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, प्राइम नंबर कहते हैं। प्राइम नंबर में आपको सिर्फ एक बात को याद रखना है कि जो वन होता है वो प्राइम नंबर नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि वन क्या होता है, अपने ही टेबल में आता है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि वन भी हमारा प्राइम नंबर है, पर हमें क्या करना है, वन को प्राइम नंबर कंसिडर नहीं करना है, ठीक है। वन को हमें क्या करना है, प्राइम नंबर कंसिडर नहीं करना है, तो वन को हमें क्या करना है, छोड़ना है, ठीक है। और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे आप मान लीजिए नाइन है, नाइन कौन कौन से टेबल में आता है, अगर आप बोलेंगे तो देखिए वन के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है, ठीक है, और नाइन के टेबल में आता है। देखिए अगर हम वन को अगर यहाँ पर निगलेक्ट भी करेंगे तो देखिए नाइन अपने टेबल में भी आता है और थ्री के टेबल में आता है, तो ये जो नाइन होगा ये क्या होगा, ये हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा, ये दूसरा कोई नंबर होगा, ठीक है। अगले वीडियो में हम देखेंगे। तो जो नाइन होगा क्या होगा, वो हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा। वैसे ही अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं इलेवन का, इलेवन का एग्जाम्पल लेते हैं तो इलेवन कौन कौन से टेबल में आता है, इलेवन वन के टेबल में आता है, इलेवन इलेवन के टेबल में आता है। वन को हम कंसिडर नहीं करेंगे तो सिर्फ ये अपने ही टेबल में आता है, अपने ही टेबल में आ रहा है तो ये जो नंबर होगा ये क्या होगा हमारा, ये हमारा प्राइम नंबर होगा, ठीक है, ये हमारा प्राइम नंबर होगा। अब यहाँ पर और एक बार लेते हैं, जैसे एक नंबर है फिफ्टीन, ठीक है, तो फिफ्टीन कौन कौन से टेबल में आता है, देखिए वन के टेबल में तो सभी नंबर आते हैं, उसे हम निगलेक्ट ही कर देते हैं, बाद में करेंगे। थ्री के टेबल में आता है फिफ्टीन, फाइव के टेबल में आता है, ठीक है, वन को निगलेक्ट करेंगे देखिए, और लास्ट में फिफ्टीन के टेबल में भी आता है, ठीक है। तो ये तीन तीन टेबल्स में आता है, तो ये जो होगा फिफ्टीन, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा प्राइम नंबर नहीं हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा जो नंबर होगा ये प्राइम नंबर नहीं हो जाएगा। उसके बाद हम एग्जाम्पल देखेंगे। एग्जाम्पल आप देखिए, मैंने ये डेफिनेशन एक अच्छे से हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में समझाई है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे एग्जाम्पल देखेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल में आप देखिए two three five seven eleven thirteen seventeen, इसमें आप देखेंगे तो नाइन यहाँ पर मिसिंग है, ठीक है, नाइन, क्योंकि नाइन क्या होता है, थ्री के टेबल में भी आता है और अपने टेबल में भी आता है, इसलिए क्या है वो प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है, वो दूसरा कोई और नंबर होगा। उसके बाद आप देखिए यहाँ पर फिफ्टीन के थर्टीन के बाद यहाँ पर फिफ्टीन होना चाहिए था, जैसे ये सीरीज चल रही है तो, और यहाँ पर फिफ्टीन नहीं है, तो इसका अर्थ क्या है दोस्तों कि फिफ्टीन क्या है हमारा, यहाँ पर हमने देखा वो प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है। तो प्राइम नंबर की आपको सिर्फ एक ही पहचान करनी है, अगर वो किसी टेबल में आता हो अपने अलावा, जैसे फिफ्टीन, जैसे सेवन सेवन को आप मान लीजिए कि सेवन के टेबल में आता है और उसके अलावा किसी और टेबल में आता नहीं है, ठीक है। तो ये जो नंबर होगा हमारा, जो सेवन होगा, ये क्या हो जाएगा, हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा। जैसे आप देखिए फिफ्टीन, या आप मान लीजिए थर्टी फाइव, थर्टी फाइव वैसे तो दिखता है ऑड नंबर है, पर जब हम उसे देखेंगे तो वो थ्री, वो कौन से कौन से टेबल में आता है, देखिए फाइव के टेबल में आता है, सेवन के टेबल में आता है, ठीक है। तो इस प्रकार का जो नंबर होगा, जो थर्टी फाइव जो नंबर है थ्री के टेबल में, सेवन के टेबल में और खुद के टेबल में भी आता है, तो इस प्रकार के जो नंबर होंगे वो प्राइम नंबर नहीं होंगे। प्राइम नंबर वही होगा जो खुद के टेबल में आता है। जैसे फोर्टी वन को आप मान लीजिए फोर्टी वन अपने ही टेबल में आता है और वन के टेबल में आता है, तो ये जो नंबर होगा हमारा फोर्टी वन, ये क्या हो जाएगा, हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा, ठीक है। अब हम एक नोट पढ़ लेते हैं। नोट में आप देखेंगे, और एक बार मैं आपको इसमें बता देता हूँ, ठीक है। जितने भी इवन नंबर होते हैं, ठीक है, इवन नंबर होते हैं, ये कभी प्राइम नंबर नहीं होते, ठीक है। ये कभी क्या होते हैं, प्राइम नंबर नहीं होते, ठीक है। आपको सिर्फ ये याद रखना है कि जो इवन नंबर्स होते हैं, आपको सिर्फ एक ये याद रखना है कि जो इवन नंबर्स होते हैं वो कभी प्राइम नंबर नहीं होते, ठीक है। ऑड नंबर, ठीक है, ऑड नंबर में कुछ, ठीक है, कुछ, कुछ प्राइम नंबर होते हैं और कुछ प्राइम नंबर नहीं होते, ठीक है। ऑड नंबर्स में क्या है, कुछ प्राइम नंबर हो गए, कुछ प्राइम नंबर नहीं हो गए। पर इवन नंबर्स क्या होते हैं, जितने भी इवन नंबर्स हैं, ठीक है, सिर्फ दो को छोड़ के, ठीक है, इवन नंबर्स में दो को छोड़ के जितने भी नंबर्स हैं वो सारे इवन नंबर, वो सारे प्राइम नंबर नहीं होंगे, ठीक है। इवन नंबर्स में क्या है कि जो भी इवन नंबर्स हो गए वो हमेशा प्राइम नंबर नहीं होंगे। पर ऑड नंबर में क्या है, कुछ प्राइम नंबर हो सकते हैं और कुछ प्राइम नंबर नहीं हो सकते। ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। उसके बाद हम नोट देखेंगे। नोट देखिए, नोट में क्या है, one is not a prime number, ठीक है। सबसे पहले लाइन में भी हमने पढ़ा था कि जो वन होता है वो प्राइम नंबर नहीं होता है, क्योंकि देखिए हम उसे छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहला पॉइंट है हमारा, one is not a prime number. फिर सेकंड इसमें आएंगे, सेकंड आप देखिए prime number always starts from two, ठीक है। प्राइम नंबर क्या होता है, हमेशा दो से स्टार्ट होता है। अब दो से स्टार्ट क्यों होता है दोस्तों, देखिए यहाँ पर जो टू है, टू सिर्फ अपने ही टेबल में आता है, वन के टेबल में आता है। हमारी कंडीशन क्या कहती है प्राइम नंबर की, कि वो खुद के टेबल में आना चाहिए और वन के टेबल में आना चाहिए। तो वन का टेबल को हम वैसे भी निगलेक्ट ही कर देते हैं। तो आप इतना ही याद रखिए कि जो अपने टेबल में ही आते हैं और दूसरे कोई टेबल में नहीं आते हैं, तो वैसे नंबर्स को हम क्या कहते हैं, वैसे नंबर्स को हम प्राइम नंबर कहते हैं, ठीक है। तो टू क्या होता है, खुद के टेबल में आता है, वन के टेबल में आता है। तो ये देखिए, ये तो हमारा प्राइम नंबर होगा। इसलिए क्या होता है कि prime number always starts from two, ठीक है। Prime number always starts from two.
वैसे आप टू देखेंगे तो टू क्या है, हमारा इवन नंबर है, इसलिए आप क्या हो सकते हैं, इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो सकते हैं, पर आपको सिर्फ एक कंडीशन याद रखनी है, जो टेबल, जो संख्या अपने ही टेबल में आती है, ठीक है, जो संख्या अपने ही टेबल में आती है उन संख्याओं को हम क्या कहते हैं, प्राइम नंबर कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा प्राइम नंबर क्या हो गया, और एक बार हम देख लेते हैं। देखिए, the natural number which have no other factor other than one is known as a prime number, ठीक है। जो नंबर अपने ही टेबल में आते हैं उसे हम क्या कहते हैं, प्राइम नंबर कहते हैं, ठीक है। जो नंबर सिर्फ अपने ही टेबल में आते हैं उन संख्याओं को हम प्राइम नंबर कहते हैं, सिर्फ वन को छोड़ के, ठीक है। आपको एक बात याद रखनी कि वन को कंसिडर नहीं करना है प्राइम नंबर में। एग्जाम्पल देखा था two three five seven eleven thirteen seventeen, इस प्रकार से क्या है हमारे नंबर्स बढ़ते जाएंगे। नोट में हमने देखा one is not a prime number, ठीक है। वन क्या है, हम प्राइम नंबर कंसिडर नहीं करते हैं। Prime number always starts from two. देखिए ये जो हमने सीरीज लिखी है इसमें जो प्राइम नंबर्स है वो हमेशा दो से स्टार्ट होते हैं, क्योंकि दो अपने ही टेबल में आता है और वन के टेबल में आता है। और हमारी कंडीशन क्या कहती है प्राइम नंबर की, कि वो खुद के टेबल में आना चाहिए या वन के टेबल में आना चाहिए। दोस्तों अगर आपको किसी पॉइंट में डाउट है तो आप कमेंट में लिखिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में यस लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।